नमस्कार दोस्वों आप शुबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आप शुबी को बता दे कि या फिर आपके घर परिवार के पीछे लग गई है या चुडेल जिया दोस्वों आप शुबी को बता दे कि शुमे रहते हो जाएं शावधान वरना ये आपके घर को भी बरबाद करशकता है ये दोस्तों हम आप शुबी को बता दी कि आने वाले शुबे में अब इनका खेल खत्म होने वाले हैं तो दोस्तों आज को यह विडियो आप शुबी के लिए बहुत ज़्यादा महत्पून और बहुत ज़्यादा भागी शाली रहने वाली है तो दोस्तों आप इने बिल्कुल भी मिशना करें और शुरूस लेकर अंत तक जरूर देखिएगा यह दोस्तों आप शुबी को बता दे कि व्यक्ति जब अपने जुनकाल में आगे बढ़ने लगते हैं लोगों से अलग करने लगते हैं जब आप अपने जुनकाल में आगे बढ़ने लगते हैं तो दोस्तों लोग आपसे कही ने कही जरूर जलते हैं और इतनी हद तक जलते हैं इतने हद तक आपको नीचे गिराने का प्रयाश करते हैं कि कह नहीं शकते हैं उसके बाद वो लोग जब कुछ कर नहीं पाते तो तांत्रिक बिद्याओं का इस्तिमाल करते हैं और दोस्तों पिछले कई दिनों शे आपने देखा है कि आपके कारे बनते बनते बिगड़ रहे हैं जिन कारियों में आपको मन लगता था उन कारियों में भी आपको मन लहीं लगने लगा है तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप अंति तक दिखिएग कि दोस्तों आँज के में हम बात करने वाले हैं कि कैशे आप आ нажक कर शक्ते हैं शादि केसी आप इंसे बच्छ सकते हैं इनको पनेजिशन का दशान काल से कैशे बाहर जाल सकते हैं शबी महतुन जानकानिया इस वीडियो में है तो दोस्तों वीडियो को सुरूर से लेकर अंत तक जरू देखेगा उश्य पहले दोस्तों जो भी माकाली के सच्चे वक्त वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब को एक लाइक जरू करें और कमेंड बॉक्स की द्वस्त होने जा रहा है जो दोसों आप शुदि को बता दे कि जब व्यक्ति की जुनकाल में ऐसी जुनकाल में सबसे पहले सोचने की जहंता चली जाती है व्यक्ति अच्छा चीज नहीं पाता इसलिए वहाँ करते हैं उनका मन बहुत जयदा स्वेक्तिन शक्त hこ करता है कि अब हम कोई भी कार करने शक्ते हैं यहां कार हमारे मस्तिक्त से बाहर है कि उनके जुनकाल में किसी और का ही शाया है जो कि वाश में परभाव डालते हैं शाथी आपको बता दें कि एसे समय में व्यक्ति बहुत परशान होने के शाथ साथ कुछ ऐसे गलतकार भी कर जो कि उनके लिए बहुत ज़्यादा नुक्षान कारग होते हैं या दोस्तों हम आप व्यक्ति की जुनकाल में एशे परवा होते हैं यह बुरे शाया होते हैं तो दोस्तों कभी भी किसी के शात रहना परसंद नहीं करते हमेशा उन्हें नीद आने लगती हैं खाने पर ध्या का शाया तो जरूर है तभी दोस्तों ऐसी गठनाई हुई है ऐसे किरिये कलाप हो रहे हैं लेकिन दोस्तों बड़े लोग भी क्या करेंगे जब बड़े लोग कोई भी डॉक्टर को भी दिखाएंगे तो दोस्तों वहां की रिपोर्ट आती है कि आपके बच्चों के उपर बड़े आपके शदश के उपर तो कोई शम्रिशा ही नहीं है रिपोर्ट तो बिलकूल यह अच्छी आने लगते हैं तो दोस्तों इन श्री बी आपको चूप नहीं रहना है आपको समझना है कि किसी का तो साया आपके घर परिवार पर है तभी तो इस परिवार में इतनी क परिशान होता है जब शाथ बेठने वाला व्यक्ति भी आपके शाथ ने रहते यह दोस्तों तोशे में आपको भी इन बातों के अध्यान दखना है तो दोस्तों आपको भी वश में किसी जो तीसी या पिर एसे लोगों का शहरा लेना है जो की तंत्रिक विद्याएं जानते ह जो आपको शहरा लेना है क्योंको अगर आप अभी इसे में कदम ने उठाएंगे तो यही चीज आकी चलकर आपके लिए बहुत यदा खतरनाग हो सकती है बहुत यदा नुचान कारण हो सकती है शायद हो सकता है कि दोस्तों तब तक बहुत यदा देर हो जाए तो आई दो कौन श्रवेटि के पीछ वही लोग कुछ कारे करते हैं जो कि उनके आशपास हैं जो उनके स्वेटे में हैं सबीक को याद करना है जिनकल में बहुत बहुत शायररे चिजए ने दूर में बहुत चाहई चाहरे हैं जिन कोई आपको जरूत है जिए दोसों और इनी सब चीज को देखकर लोग आपसे बहुत ज्यादा जलते हैं जिए दोसों पिछले समय में जब आपके पास कुछ भी नहीं था तो दोसों लोग कितना आपसे जलते थे कितना आपको नीचे गिराने का प्रयाश करते थे लेकि बहुत आपको जलते हैं दोस्तों यह बात आप अभे भी जानते होंगे तो दोस्तों एसी लोगों से श्तल करे हैं कि दोसी यही लोग हैं जो कि आपके ऊपर शैया चोड़ें यही बुरी अत्माई चोड़े है जो कि आपको धीरे बर्वात कर रहा है और आप शभी तुम Lewis 17 आप समय को आपके आप दोस्तों नियुक वरेंगे तो आपको लगता है कि ही या व्यक्ति हम से जलते हैं तो आप दूर रहने क्या प्रयाश करें क्यों तो यह से ही व्यक्ति यह अगर आप उनकी जुनकाल और शमय रहेंगे तो दोस्तों आपकी आपको अपने बचाव के लिए अपने जुनकाल में इन शवी बातों का ध्यान देना होगा जो दोसों हम आप शवी को बिता दें कि आप इन लोगों से कैसे बस सकते हैं शब्चे बजो दोसों आप शवी को अपने जुनकाल में अपने इस्ट देव को याद करना है जो भी इश्वर को आप मांते होने याद करना है और जो उनकाल में हुई श्वी गलतियों को मानना है कि हे इश्वर हे प्रभू हमसे यह गलती हुई है आयंदा हमसे यह गलती नहीं होगी श्वी गलतियों को आपको इश्वर की शामने मानने हैं और छमा प्रातना करना है दो सर्थे हम अब आपके ही रास्ति पर चलेंगे दोस्तों एसी प्रातना आप शुभाशाव अपने जहुनुकाल पी करएं और शाधिध दोस्तों आपको बता दें कि दुश्मन के कारक हर्माण जी माने मंद이트 में पूजा पाट शंवांगों आतए हेसी करें में जा करें जाए कि अगर आपके घर में रव leaning फोपर बूरी द्याध हो पर दोस्तों उनके हाथ में काली धागे जरूर बांड दे क्योंगते बने काला धगा बुरी नजर वालों के लिए बहुती कार गरशी होती है तो दोस्तों काला घागा उसके मंगलवार या फिशनिवार की दिन बांद सकते हैं यह आप लिए बहुत ज़्यादा महत्पुन उपाय होंगे इसको अगर आप दुश्मन से पचना चाहते हैं अगर आप चाहते हैं कि आयंदा आपकी जुनकाल में एसी शत्रू आई ही ने शत्रू पेदा ही ना हो दोस्तों आपको भगवान जlorण में जाना होगा भगवान श्न्देव को पूझा पाठ करना होगाश भगवान श्रनिधेप को आपको अपको पाथे पाइनों काले कुटे कव ये आपके दुश्मन होगों चुनकाल में होने वाले शबी दुश्मनों शी आप मुक्ति पाएंगे। तो दोस्तों आप अपने चुनकाल में इन शबी बातों के अध्यान रखेंएं दोस्तों ये शबी बात आपके बहुत जएधा इंपोर्टेंड होंगी। और शाध दूस्तों हम आपको एक ऐसा सेसन बीद दें कि दूस्तों, अपने जुनकाल में आप कितना भी धन अजजित करें, कितने भी आप शुकों को प्राप्त कर लें, लेकिं, दूस्तों कभी भी अपनों के शामने उन्हें जाहिर ना करें, तो दोस्तों यहीं लोग होते हैं जो आपके साथ तो अच्छे रहते हैं लेकिन दोस्तों पेचे पेचे चलते चलते शमें बित्ते बित्ते धीरे धीरे आपशे या दुश्मनी मोल लेने लगते हैं तो दोस्तों एसे में आपके जुनकाल में इन बातों के दियान रखें जा की बधाया जाती है तो दोस्तों आज युदों आपको जुनकाल के बहुत श्चाइज बहुत जुद्फद हो जाते हैं ऑप पर दांतर क्रिया भी करते हैं तो दोस्तों कभी भी अपने कारें को उतना बखान ना करें जितना आप आपकरते हैं जो आज अपने जुनकाल में आप इन सबी बातों का धेल रहें दोस्तों यह आप के लिए बहुत ज्यादा लापकारी होंगे और दोस्तों ही आप अपने जुनकाल में सबी समनों से बचपाएंगे तो दोस्तों आज के यह वीडियो गर आपको अश़ा लगा ह हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रू करें और श्याद दोस्तों और श्यादी जनकारें के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद